नमस्ते दोस्तों जोस मेंटर चैनल पर आपका स्वागत है आज का हमारा पहला टॉपिक है नदी सुक्त तो नदी सुक्त के बारे में बात करें तो यह है इस टॉपिक से लगबग हर परिक्षा में हर बड़ी परिक्षा में क्वेशन बनता है यहाँ से आपको एक एदो क्वेशन के नमबर हमेशा देखेंगे तो आएए जानते हैं नदी सुक्त है क्या सबसे पहले जानते हैं कि इसका जिक्र का है तो इसका जिक्र रिगवेद के दसम मंडल में है इसमें कुल 19 नदियों की चर्चा है विसारी नदियां जो रिगवेदिक और उत्तरवेदिक काल में थी पर थम जो नदी है जिसका जिक्र है वो है गंगा और अंतिम जिस नदी का जिक्र है वो है गौमती और इसमें एक important topic यह है important बात यह है कि जिस नदी का जिक्र नहीं है वो है ब्यास नदी है तो यह important question है, इसको याद रखेगा, तो आए जानते हैं कि यह नदी सुक्त है क्या-क्या, तो यह यहां से यहां तक नदी सुक्त है, जो रिग्वेद के दसम मंडल में वलनित है, इसमें से कुछ नदियों के नाम हम देख सकते हैं, जैसे कि गंगा यहां पर है, सरस्वतीत य यानि सतलज यहां पर है, परुषनी यानि रावी यहां पर है, अस्किनी यानि चिनाव यहां पर है, वितस्ता यानि जेलम यहां पर है, इसके अलावा यहां पर अडजीक और सुसोम, यह दोनों रिग्वेदिक कालीन परवत थे, इनका नाम भी यहां पर लिखा हुए है, इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर रसया यानि रसा और सिंधु का यहाँ पर जिक्र है गोमती और कुर्मु यानि कुर्रम का यहाँ पर जिक्र है तो यह हमारा आज का टॉपिक था धन्यवाद